मैं हूँ लगना तन्वीर और टागेट को आईक्यू की तरब से आज मैं आपके लिए वीडियो लिखाई हूँ आज हम लोग डिसकस करेंगे सोशिलोजिकल स्कूल के जूरिस जो है रॉसको पांग समाज शास्त्री विछारधारा जो हमारी है जो के बहुत इंपोर्टन एक कोड़िकल जो इसको सुधारने के लिए इनोंने एक अलब स्कूल 20 कि यह कहते हैं समाज शास्तरिय विछार लारतिकर तो तो इसी स्कूल के रॉसको पाउन जो एंजुस इंपोर्टेंट जिोरिस्त हैं उसको आज इसके onелियी स्कूर्ज ने ए एऍटर्ण के बात करता हैP यॲॉओ और सोसाइटी नियुक्त की बात करता है ठीक है लोब और ससाइटी जो एक साथ चलती है ऐसा अधर स्कूल का मानना है ठीक यह है इन्होंने टेएरिदिन को लापnyीं जिसको हम हिंदी में समाजिक अभी आंटर की का सिधान भी कहते हैं यह समाजिक इंजीनियलिंग का सिधान जो भी आपके लिए शोशल इंजीनियलिंग की छोरी किस ने दी वो रॉस को पाउंड ने दी ठीक है वो कहते हैं रॉस को पाउंड कहते हैं कि law is more than a set of norms मतलब विदी मानकों के नियम से कहीं ज्यादा है मतलब सिर्फ विदी सिर्फ मान है जो पिरेमिड ओफ नॉम्स हमने बढ़ाता तो रॉस को पाउंड क्या कहते है कि आप लॉग को ऐसे डिफाइन नहीं कर सकते कि law is a set of norms मानकों का कि श्रंखला सिर्फ विदी नहीं है बल्कि उससे कहीं ज्यादा ठीक है उससे कहीं ज्यादा मतलब क्या उनकी कहने का मतलब मतलब कि there is a difference between law in books and law in action मतलब कि जो हमने विधी किताबों में पढ़ी है और जो वास्तविक में जो विधी है उन दोनों के अंतर की बात करते हैं रॉसकोपाउंड ठीक है रॉसकोपाउंड कहते हैं कि किताबों में जो लिखा है वोई विधी नहीं होती वास्तविक में वि जो है वो किताबों में बॉक्सारी थिक है और इसलिए कि लो फंक्शन करता रहता है अकौदिंग तूसाइटी तो इसलिए वो फंक्शन अस्पेक्ट ओफ लॉग की बातकरते हैं तिक है और उसके बाद वह कहते हैं सोशल इंगी की थोरी उन्होंने दीती समाजिक अभी आ कि उसमें उनका यह कहना था कि लौ का होडेश होना चाहिए लौ पॉपस होना चाहिए साठीसपाक्शन ओप मैक्सिमुम of wants with minimum of friction क्या होना चाहिए ... मिनिममम फ्रिक्शन मतलब की विधी का उदेश क्या होना चाहिए कि अधिक्तम आवशक्ता की संदूश्टी हो और कम से कम घंशन और बरबादी ठीक है फ्रिक्शन जो होना चाहिए वो कम से कम होना चाहिए और जो वांड्स है जो आवशक्ता है उसकी संदूश्टी जो होना कि जो वांट है पूरी हो मतलब satisfaction हो लोगों का जो society में जो आवशकता है उसको पूरा करे लो और जो friction है जो बरबादी है घर्शन है वो कम हो ठीक है उसको यह वो social engineering की ठीक है यह हो गए एक important theory की social engineering की ठीक है दूसरी बात करते हैं protection of interest की बात करते हैं मतलब हितों की सुरक्षा की बात करते हैं ठीक है तीन तरह के हितों का उन्होंने बगाया है एक होता है individual दूसरा social और तीसरा public ठीक है वैप्तिगत हित समाजिक हित सारवजनिक हित ठीक है यह तीनों तरह के इंट्रेस्ट की बात करते हैं और वह क्या कहते हैं वह यह कहते हैं कि function of law जो है जो लोग का उद्देश है वह यह है balancing of interest ठीक है मतलब यह जो तीन तरह के इंट्रेस्ट है स्वैप्तिगत हित समाजिक हित सावजनिक हित इनकी सुरक्षा करना नहीं इनको balance करना इनको harmonize करना ठीक है इनका संतुलन जो है वह maintain करना नहीं अंत्रण करना ही जो है वह लोग का उद्देश्य होना चाहिए ठीक है तीनों हितों को अलग-अलग उन्हों बात की सोशल इनकी ठीक है और बोलते हैं हो कि यह जो इंट्रेस्ट की जो ठीक है तो की सुरक्षा की बात की है वह एक तरह का experiment है ठीक है इसी लिए इसी लिए उनके concept को उनके jurisprudence को CKLN ने experimental jurisprudence भी कहा है ठीक है क्या कहा है CKLN ने experimental jurisprudence ठीक है this is very important कि CKLN ने क्या कहा कि यह प्रायोगिक न्यायशास्त्र की बात करते हैं रोसको पाउंड क्या बात करते हैं प्रायोगिक न्यायशास्त्र मतलब experimental jurisprudence ठीक एक तरह का experiment कर रहे हैं तो CKLN जैसा कि मैंने आपको बताया था कि CKLN का favorite काम था वो सबको कुछ ना कुछ नाम देते थे तो उन्होंने रोसको पाउंड को भी रोसको पाउंड की थियोरी को उन्होंने कहा कि it is an experimental jurisprudence इंदी में जिसे हम प्रायोगिक न्यायशास्त्र भी कहते हैं ठीक है important books देख लेते हैं रोसको पाउंड की important books है सबसे पहले का है spirit of common laws ठीक है यहां पर confused नहीं होना है क्योंकि Montesky कभी मैंने आपको बताया था कि spirit of laws उनकी जो book है उसका लांग spirit of laws है और रोसको COM की जो जो book है उसको spirit of common laws कर देए ठीक है दूसरे book है an introduction to philosophy of law ठीक है an introduction to philosophy of law ठीक है यह बाकि यह تhory है फादर ऑफ अमेरिकन सोशल लॉजिकल स्कूल कहा जाता है उन्हें उन्होंने कहा कि लॉज़ इस मोर्डें सेट अफ नॉर्म्स विधी मार्णको पिनियम से कहीं जाता है ठीक है उन्होंने कहा कि law in books और law in action में डिफ्रेंस होता है किताबों में जो विदी दी गई है और वास्तविक्त में जो विदी है उसमें दोनों में ंतर धोने Joshua स्थने Fach Оव कुछ और में किन वृति अधिका वी सब्सक्राइब का मारे चाहिए मैंसिमिमर वोन्न नहीं अधिक्टम प्रोटेक्शन औम वीवार्ट पांग चाहिए परदकश में अप्रोटेक्शन ओव इंट्रेस्ट की रॉसको पांग बात करते हैं वहीज्चन और पांपक्र대 क्या थी क्यों इसको हार्मनाइज उसको दूर करने की बात करते हैं वह होते हैं कि व्लॉग आफंशे नहीं होना चाहिए कि इन तीनों की जो डिस्प्यूट है उसको ख़तम करेंगे इंट्रेस्ट के ठीक है और उसको एक अंतें हैं इसके जो श्कूरों को सबसे को दूर्म 신े ख़तम सब्स तो यह आपको याद रखना है आज के लिए नहीं थैंक्यू सो मच